गणित के क्रैश कोर्स के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम मंटू है और हम लोग मात्र 40 दिन में ही पूरे गणित की पढ़ाई कर रहे हैं और आज हम लोग पढ़ेंगे दो चर वाला रैखिक समीकरण। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण में हम लोग आज पूरी निचोड़ जानेंगे इस चैप्टर की कि दो चर वाला रैखिक समीकरण क्या होता है, इसका व्यापक रूप क्या होता है, इसके हल क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों को हम बताने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए। और आज का क्लास बहुत ही मस्त है, ज़बरदस्त है, तो आइए देखिए क्या क्या आपको बताया जाता है। तो आइए हम लोग समझते हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में क्या होता है। तो आपको बताना चाहेंगे कि वह समीकरण जिसको a x plus b y plus c बराबर जीरो के रूप में रखा जा सकता है, जहां ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं और ए और बी दोनों शून्य नहीं हैं, दो चरों एक्स और वाई में एक रैखिक समीकरण युग्म कहलाता है। आगे यदि हम बात करें तो यह जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है कि दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म a x plus b y plus c बराबर जीरो, क्योंकि आप जानते हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण जो है वह a x plus b y plus c बराबर जीरो के रूप का होता है। अभी आपको हमने बताया कि दो चर वाला रैखिक समीकरण किस रूप का होगा, तो a x plus b y plus c बराबर जीरो के रूप का होगा। का प्रत्येक का प्रत्येक हल एक्स वाई इस समीकरण को निरूपित करने वाली रेखा के एक बिंदु के संगत होता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग दो चरों एक्स और वाई में रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक जो रूप होता है वह व्यापक रूप क्या होता है उसे हम लोग जानते हैं। तो बताना चाहेंगे आपको, और ये कई बार आपसे एग्जाम में पूछा भी जाता है कि दो चर वाले समीकरण का, दो चर वाले रैखिक समीकरण का जो व्यापक रूप होता है वह व्यापक रूप क्या होता है, आप हमें बता दीजिए। तो आपको बता देना चाहेंगे कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का जो व्यापक रूप होता है वह होता है a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो, और एक होता है a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो होता है, जहां पे a one comma b two b one c one a two b two c two ये जो भी होती है ये सभी जो होती है वो वास्तविक संख्याएं होती है, ठीक है। और इसे कमास के द्वारा अलग किया गया है, इसे ध्यान में रखिए क्योंकि ये अलग अलग होती है। ए वन अलग होती है, बी वन अलग होती है, सी वन अलग होती है, ए टू अलग होती है, बी टू अलग होती है, सी टू और सी टू अलग होती है। और A one B one C two का जो मान होता है वह कौन होता है, तो ये आपकी गुणांक होती है। जिस प्रकार से ए बी सी आपने नि, निकाला बहुपद में, उसी प्रकार से इसमें भी होता है। तो जो पहला वाला समीकरण होता है उसमें A one B one C one का मान रहता है, और जो दूसरा वाला जो समीकरण होता है वह A two B two C two का मान रहता है। जब आपको हम सॉल्व कराएंगे, जब आपको क्वेश्चन हम देंगे तो आपको समझ में आ जाएगी कि किसे क्या कहते हैं। तो आपको पता होनी चाहिए कि हम किस तरह से तैयारी कराते हैं। जो लोग पहले से जुड़े हैं उनको तो पता है, जिन लोग नए नए आए हैं, जो लोग नए नए आए हैं उनको बता दें कि हमारे द्वारा किस प्रकार से ये क्रैश कोर्स चलाई जा रही है। मात्र 40 दिन में पूरे संपूर्ण तैयारी हम करा रहे हैं आपको।
कि पहले आपको पूरे चैप्टर का निचोड़ बताते हैं, उसके बारे में बताते हैं कि उसकी परिभाषा क्या होती है, जो भी चैप्टर है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण हम लोग पढ़ रहे हैं, इसके बारे में हम बताते हैं। फिर इसके बाद से हम क्या करते हैं, इस ये वाला वीडियो यहीं पे खत्म कर देते हैं। फिर आपको लेकर के आते हैं क्या चीज़ है, ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन लेकर के आते हैं और ऑब्जेक्टिव आपको बताते हैं। उससे आपको अंदाजा लग जाता है कि किस प्रकार से ऑब्जेक्टिव आपके बोर्ड एग्जाम में रहेगा। और वही सभी ऑब्जेक्टिव हम लेकर के आते हैं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, जो मॉडल पेपर क्वेश्चन बैंक से लिया गया रहता है, ठीक है। ये चीज हो गई। उसके बाद से आपको सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न बताते हैं कि किस टाइप से आपके एग्जाम में प्रश्न रहते हैं और कौन-कौन से प्रश्न रहते हैं, जिससे आपको अंदाजा लग जाता है कि हमको यही चीज पढ़ना है और यही चीज बोर्ड में आएगा। मतलब इस तरह से बेहतरीन तैयारी जो है वो कराई जा रही है। इसलिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कीजिए, क्योंकि जब तक ये काम नहीं करेंगे तब तक आपको कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगा और भटकते रह जाइएगा। क्योंकि आप तो देख रहे हैं कि किस तरह से तैयारी हो रही है, केवल सभी लोग आप देख रहे हैं कि केवल ऑब्जेक्टिव करा रहे हैं, केवल कोई भी ले ले रहे हैं क्वेश्चन और ए का बी, बी का सी ऐसे करा रहे हैं। तो ऐसे ही पढ़ने की जरूरत आपको अभी नहीं है। ऐसा पढ़ने की जरूरत तब है जब आपको पूरे चैप्टर का निचोड़ पता हो जाए, तो ही आप इसे जानिएगा तो बेहतर रहेगा, है ना। क्योंकि आपको नहीं पता है कि इसका क्या चीज़ सही में वाकई में मान क्या होता है। तो कई जगह क्या होती है कि बुक में और मॉडल सेट, अ, पेपर में या कहीं पे भी और भी तो बहुत ज़्यादा गलती निकलती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा आंसर गलती दिया रहता है। ये चीज़ को आप समझेंगे, ठीक है। मैं आपके लिए बोल रहा हूँ, नहीं तो आप कहिएगा कि सर पढ़ाइए, ये क्या बता रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपकी लाइफ की सवाल है। अगर आप ऐसे भटकते रह जाइएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। आपको अपने घर परिवार अपना नाम रोशन करना है आप सभी को, तो आप मेहनत कीजिए, मेहनत करके पढ़ाई कीजिए। ये मत समझिए कि हम लोग एक दिन में पढ़ लेंगे या केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान जाएंगे और बना देंगे। अच्छी बात है अगर बना भी देते हैं तो ये तो अच्छी बात है, लेकिन आपके पास नॉलेज नहीं रह पाएगी। इसलिए आपसे कहते हैं कि आप पढ़िए, ध्यानपूर्वक पढ़िए। कोई दिक्कत होता है तो आप हमसे पूछिए ना, नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए, हम सबका कमेंट पढ़ते हैं। जिसके कमेंट पे ज्यादा लाइक आ जाएगा वह क्वेश्चन हम लेकर के आपको सामने आ जाएंगे और बता देंगे कि हाँ इस क्वेश्चन को है। तो आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पूछिए ना, क्यों नहीं पूछते हैं क्वेश्चन? क्वेश्चन पूछिए, आपका अधिकार है कि आप क्वेश्चन पूछे, तो पूछिए आप सभी हमसे क्वेश्चन। नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खाली है, जो भी क्वेश्चन करना है आप कीजिए, जरूर हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा हम उम्मीद करते हैं, और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन भी आपने ऑन कर लिया ही होगा, ताकि आपकी पढ़ाई जो है अच्छे से हो जाए। चलिए और एक चीज आप और आपको बता दें, लेकिन थोड़ी सी पढ़ लेते हैं फिर बताएंगे, क्योंकि आप कहिएगा कि सर ज़्यादा हो गई। चलिए बात करते हैं यहाँ पे। यहाँ तक हमने समझ लिया था कि A one B one C one A two B two C T जो होती है वह वास्तविक संख्याएं होती है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग कि एक तल में यदि दो रेखाएं हो, ध्यान से सुनिए कि एक तल में यदि दो रेखाएं हो तो निम्न में से केवल एक ही संभावना हो सकती है। वह कौन-कौन सी संभावना है जिनमें से केवल एक ही संभावना हो सकती है, ध्यान से सुनेंगे। देखिए तीन संभावना हो सकती है। पहली संभावना की बात करें तो पहली संभावना है कि दोनों रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी या करती है। दूसरी संभावना यह हो सकती है कि दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद नहीं करती है, अर्थात वे समानांतर होंगी। और तीसरी संभावना यह हो सकती है कि दोनों रेखाएं एक संपाती होगी। अब ये तीनों में से एक ही कोई लागू होगा, ठीक है, कोई भी एक लागू हो सकता है किसी भी ग्राफ में। कोई भी ग्राफ होगा और, और उसमें दो रेखाएं होंगी तो इसमें से कोई एक लागू होगा, या तो वो दोनों रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी इस प्रकार से, इस प्रकार से वह एक बिंदु पे कहीं पे भी काट सकती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि इस प्रकार से ही काटेगी, कहीं पे भी आप देख रहे होंगे कि वह इस प्रकार से भी काट सकती है, तो कहीं एक बिंदु पे ही काटेगी, ठीक है, एक बिंदु पे ही काटेगी। या ये हो सकती है दो रेखाएं होंगी तो इस तरह से ये समानांतर हो सकती है, ठीक है, यानी कि वो प्रतिच्छेद नहीं कटेगी, प्रतिच्छेद नहीं करेगी। प्रतिच्छेद करने का मतलब होगी कि वह काटेगी नहीं। और अगला कि एक ये हो सकता है कि वह रेखाएं जो है वह दोनों संपाती हो सकती है, ठीक है, ये ये इस प्रकार से हो सकती है, दोनों एक ही पे हो सकती है, ठीक है। तो ये तीनों में से कोई भी एक लागू हो सकती है। तो ये बात आपको याद करके रखनी है जिससे कि दिक्कत आपको ना हो। चलिए आगे बात करते हैं कि रैखिक समीकरण युग्म का ग्राफीय विधि से हल। तो देखिए दो चर वाले x और y में रैखिक समीकरण युग्म जो होता है वह a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो होता है और a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो होता है, जो कि इसका व्यापक रूप है। अभी आपने ऊपर में यहाँ पे अपनी जाना, आपने अभी जाना कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक जो रूप होता है वह क्या होता है कि a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो और a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो होता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे बताया जा रहा है ये चीज कि व्यापक रूप में दिए गए समीकरणों के गुणांकों को निम्न रूप में व्यक्त करने पर प्राप्त परिणाम के आधार पर निम्न निष्कर्ष निकलते हैं। देखिए तो निष्कर्ष क्या निकलते हैं और ये जो निष्कर्ष निकलते हैं इसे आपको जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इसी से आपको बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इससे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं वो चीज़ हम आपको जब क्वेश्चन लेकर के आएंगे, नेक्स्ट वाला वीडियो जब आएगा आपका, ठीक है, तो उसमें आपको हम बताएंगे तो आपको समझ में टोटल आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल यहाँ पे हम बात करते हैं, देखिए ध्यान से सुनिए, अगर ए वन, अगर ध्यान से सुने, अगर ए वन बटा ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटा बी टू, यानी कि ए वन बटा ए टू का मान निकालें और बी वन बटा बी टू का मान निकालें, और जब हम नाम मान निकाल करके जब चेक करें तो वह बराबर ना आए। जैसे कि मान लीजिए किसी का चार आ जाए और किसी का तीन आ जाए, ठीक है, यानी कि ए वन बटा ए टू का मान अगर चार आ जाए और बी वन बटा बी टू का मान अगर तीन आ जाए तो ये आपस में बराबर तो होगी नहीं, क्योंकि यहाँ चार है यहाँ पे तीन है, बराबर तो नहीं है। तो इस स्थिति में क्या होगा कि केवल एक ही हल होगा, एक और केवल एक ही हल होगा, और युग्म जो होगा वह अविरोधी यानी कि संगत कहलाता है उस समय में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग।
आगे है कि अगर ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटे सी टू हो तो उस स्थिति में क्या होगा कि अनगिनत हल होंगे और युग्म जो होगा वह आश्रित कहलाता है। उस स्थिति में आप ये समझ करके आप याद करके रखिएगा। अब यहाँ पे बाबू आप कहिएगा कि सर यहाँ पे आगे अपने सी वन का मान नहीं रखा है, मतलब सी वन के बारे में नहीं बताए, तो देखिए जब यहाँ पे ही आपको आ जा रहा है दो ही चीज आपको यहाँ पे ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू, तो इसमें अब सी वन का मान कैसे आएगा, नहीं आएगा। तो इसीलिए यहाँ पे बस इतना ही लिखा गया है। लेकिन आगे आप देख रहे हैं सब चीज में तो सी वन का भी इसमें लिखा गया है, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं इस प्रकार से। चलिए आगे बात करते हैं। अगर इस स्थिति में यानी कि ए वन बट्टे ए टू बराबर बी वन बट्टे बी टू बराबर नहीं हो सी वन बट्टे सी टू, उस स्थिति में क्या होगा कि कोई हल ही नहीं होगा। उसका क्या होगा, कोई हल नहीं होगा और युग्म जो होगा वह विरोधी यानी कि असंगत कहलाता है। अब इन मान, इन नाम को याद करके रखिएगा कि अविरोधी को संगत, विरोध, विरोधी को असंगत, ठीक है। ये नाम के नाम याद करके रहिए, क्योंकि कभी कभी क्या करता है क्वेश्चन को बदल देता है, ठीक है। क्या करेगा कि विरोधी के जगह असंगत दे देगा या संग, असंगत के जगह विरोधी दे देगा। इस चीज को आप याद करके रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। उदाहरण के तौर पे यदि आप समझने का इसे प्रयास कीजिएगा, जैसे मान लीजिए कि ये रेखा युग्म में है, यहाँ पे दो समीकरण दिया गया है और समीकरण देने के बाद यहाँ पे ए वन बटे ई टू, ए टू का मान निकाला गया है, वन बटा थ्री आ जाएगा। ए वन बटा ए टू का मान क्या आ जाएगा यहाँ पे वन बटा थ्री आ जाएगा। अब, अब वो, अब वन बटा थ्री कैसे आएगा ये कहिएगा, तो देखिए जो पहले वाला एक्स है ना उसमें किस से गुणा किया गया, तो वन से गुणा किया गया है और वही चीज आपका ए वन का मान हो गया, तो ए वन हो गया वन और बटे ए टू, ए टू का मान क्या हो जाएगा, अब दूसरे वाले समीकरण में क्या हो जाएगा, थ्री दिया गया एक्स, एक्स के में किससे गुणा किया गया तीन से, तो तीन हो जाएगा यहाँ पे, यानी कि ए वन बट्टे ए टू का मान क्या है वन बटा थ्री आ गया। और इसी प्रकार से यहाँ पे बी वन बट्टा बी टू की बात करें हम लोग, बी वन बट्टे बी टू की बात करें तो क्या हो जाएगा माइनस टू बट्टे क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा। और इसी प्रकार से यदि हम बात करें इसके सी, सी वन बट्टे सी टू की, तो सी वन बट्टे सी सी टू जो होगा, सीटा बोल दिया ना जी, चलिए सी टू, क्योंकि ऐसा लैंग्वेज है बोलते बोलते गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलिए उससे कोई दिक्कत नहीं है, आपको हंसी भी आ गई होगी, हम समझते हैं। चलिए उसके बाद से क्या होगा कि सी वन बट्टे सी टू की बात करें तो क्या होगा जीरो बट्टे क्या होगा माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, जीरो बट्टे क्या हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी हो जाएगा। चलिए तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ए वन बट्टे ए टू, यहाँ पे ए टू होगा, ठीक है, बराबर नहीं होगा बी वन बट्टा बी टू। तो इस स्थिति में यह प्रतिच्छेद प्रतिच्छेद करती रेखाएं होंगी और केवल एक ही हल होगा, यानी कि अद्वितीय होगा। ये चीज को आपको याद करके रखनी है। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं कि वन बटा थ्री है तो यहाँ पे भी वन बटा थ्री आनी चाहिए, लेकिन नहीं आया है। इस प्रकार से यह रूल जो होगा इस स्थिति में ये चीज लागू होगा वहां पे। चलिए आगे बात करते हैं, ये आपको उदाहरण है, अभी आपको हमने ऊपर बताया। चलिए यहाँ पे दिया गया ये चीज कि two x plus three y minus nine बराबर zero, four x plus six y minus अठारह बराबर जीरो, ये चीज आपको दिया गया दो समीकरण। और इसी प्रकार से यहाँ पे भी ए वन बटे ए टू और बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू निकाला गया है। जब इसमें निकाला गया तो ये पाया जा रहा है यहाँ पे कि ये तीनों मान जो है आपस में बराबर है। क्यों बराबर है बाबू? तो कहिएगा कि देखिए इसको कटाइएगा दो बट्टे चार को, तो दो बट्टे चार को कटाइएगा तो क्या वन बट्टा क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और उसके बाद से वन थ्री बट्टा क्या दिया गया है, थ्री बट्टा क्या दिया गया है, थ्री बटा सिक्स के दिया गया है। तो थ्री बटा जब सिक्स दिया गया तो इसको भी कटाइएगा तो क्या आएगा, वन बटा टू ही आएगा। चलिए आगे क्या दिया गया है, माइनस नाइन बटा दिया नहीं गया कि मान आया है, ठीक है, माइनस नाइन बटा एटीन आया है, तो माइनस नाइन बटा एटीन आया तो इसको कट कीजिएगा तो कितना आ गया, ठीक है, इसका भी क्या आ जाएगा, वन बट्टे क्या आ जाएगा, प्लस में ही आएगा, वन बटा टू आएगा क्योंकि माइनस से माइनस कट जाएगा, ठीक है, तो वन बटा क्या आएगा, टू आएगा। यानी कि आप देख रहे हैं कि प्रत्येक स्थिति में यहाँ पे जो मान है वो बराबर आ रहा है। इस प्रकार से यहाँ पे क्या लागू होगा कि यह संपाती रेखा होगा और इसका अनगिनत हल हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे देखिए कि x plus two y minus four बराबर जीरो दिया गया है और यहाँ पे two x plus four y minus twelve बराबर जीरो दिया गया है। इस स्थिति में ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, सी वन बटा सी टू जब निकाला गया है, कैसे निकाला गया अभी आपको हमने बताया ऊपर में, उस प्रकार से जब निकाला गया तो यहाँ पे पाया जा रहा है ये चीज कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटा बी टू है, लेकिन सी वन बटे सी टू नहीं है। इस स्थिति में क्या होगा कि समानांतर जो रेखाएं होंगी, समानांतर रेखाएं होंगी और उसके बाद से इसका कोई भी हल, कोई हल नहीं होगा, ठीक है। इस चीज को आप याद करके रखिएगा। और बस इतना ही आपकी चैप्टर में दो चर वाले रैखिक समीकरण में जो है आपको पढ़नी है, इससे ज़्यादा आपको चैप्टर में अब इसमें नहीं पढ़नी है, बस इतना ही बात को आपको ध्यान में रखनी है। अब आपको हम बता दें कि जब आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर के आएंगे, सब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर के आएंगे, तो इसी चीज़ पे बनेगा। तो ये चीज़ आपको पता हो गई, अगर आपको जानकारी हो गई तो उसमें तो कोई दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा और ऐप जो है अभी तक डाउनलोड नहीं किए होंगे तो डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन जिस समय हम वीडियो को बना रहे हैं, मतलब अभी जो हम बना रहे हैं और आप लोग जस्ट नहीं देख रहे हैं, तो समझ जाइए अभी थोड़ी सी उसमें ऐप में काम चल रही है, आपको बहुत दिनों से बोल रहे हैं कि थोड़ी सी वेट कर लीजिए। और आपको बता दें कि टेंथ क्लास का सभी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इंटर वाले को लिए हम उसमें, अ, जो है क्वेश्चन वगैरह डाल रहे हैं, अपलोड करवा रहे हैं, कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए पब्लिश नहीं किया गया है, ठीक है, उसे आप ध्यान में रखिएगा, ऐसा नहीं कि परेशान हो जाइएगा, ठीक है। आपको स्क्रीनशॉट भी दिए थे उसका, तो परेशान आप सभी को नहीं होनी है। ऐप आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर ये वीडियो कुछ दिनों के बाद देख रहे हैं तो समझिए ऐप आ चुकी है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा आप और डाउनलोड कर लीजिएगा। या प्ले स्टोर पे भी जाकर के हमारे चैनल का नाम लिखिएगा dls education, तो वहाँ पे मिल जाएगी। वहाँ पे सभी विषय का नोट्स बहुत अच्छे से तैयारी कराई जा रही है, ठीक है, ऐप पे भी और आपको चैनल पे भी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को वीडियो देखने के लिए। मात्र चालीस दिन में आपको संपूर्ण मैथ की तैयारी आपको कराने वाले हैं इस प्रकार से। Okay, thank you.